ट्रस्ट क्या होता है, ट्रस्ट में क्या फायदा होता है, प्राइवेट ट्रस्ट में स्पेशल बेनिफिट्स क्या होते हैं और कौन कौन से चीज के ये काम आ सकता है, क्या इसमें कोई बिजनेस कर सकते हैं या फिर यहाँ पर फाइनेंस का भी काम हो सकता है, पता नहीं, मुझे आगे बताने वाला हूँ, video को पूरा देखिएगा। तो ट्रस्ट क्या होता है, section 3 Indian trust act 1882 ये कहता है कि ट्रस्ट एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि बचाता है इंटरेस्ट को या सेफ गार्ड करता है इंटरेस्ट को, किसके, उसके जो बेनिफिशियरी जिनके फायदे के लिए बनाया जा रहा है। और फायदे के लिए कौन हो सकता है, या तो पब्लिक भी हो सकती है या फिर कोई स्पेसिफिक पर्सन हो सकता है या फिर माइनर हो सकते हैं। तो प्राइवेट ट्रस्ट और पब्लिक ट्रस्ट दोनों प्रकार के होते हैं। तो एलिमेंट ऑफ ट्रस्ट क्या है, चार एलिमेंट है ट्रस्ट का। सबसे पहला सेटलर, इसका मतलब ये कि जो व्यक्ति ट्रस्ट को क्रिएट करता है वो सेटलर हो गया। दूसरा trustee, the person who holds the property, जो कि प्रॉपर्टी को पूरा हैंडल करने का अधिकार रख रहे हैं, और जो बेनिफिशियरी मतलब जिसके फायदे के लिए बन रहा है उसके फायदे को पूरा पहुंचाने का और उसको यूज करवाने का पूरा काम ये ट्रस्टी का रहता है। नेक्स्ट है ट्रस्ट की प्रॉपर्टी, क्योंकि ट्रस्ट की जरूरत ही नहीं है, अगर कोई प्रॉपर्टी नहीं, कोई पैसा नहीं है तो ट्रस्ट बनाने का कोई मतलब नहीं। हो सकता है हमने ट्रस्ट में पैसे डाले, हो सकता है ट्रस्ट में हमने प्रॉपर्टी डाले, जिसके कारण ट्रस्ट का जो भी ऑब्जेक्ट है उसको फुलफिल करेगा, बेनिफिशियरी के फायदे के लिए ट्रस्टी काम करने वाला है। नेक्स्ट प्राइवेट ट्रस्ट क्या होता है, ये प्राइवेट ट्रस्ट इसलिए बनता है ताकि एक व्यक्ति या फिर कुछ स्पेसिफिक लोगों के काम आ सके, और ट्रस्ट में फैमिली मेंबर्स भी हो सकते हैं, रिलेटिव भी हो सकते हैं, फ्रेंड्स भी हो सकते हैं जिनके फायदे के लिए काम करते हैं, या माइनर बच्चे भी हो सकते हैं, या फिर फैमिली एज ए होल भी हो सकता है। और फॉर्मेशन क्यों करते हैं, ये लीगल फॉर्मेट के लिए, ताकि कोई और कब्जा ना कर ले। कोई अगर किसी को लगता है कि यार मुझे अपने पैसे को अपने आने वाले बच्चों के भविष्य के लिए रखना है, लेकिन मैं सब पे विश्वास नहीं कर सकता, ट्रस्टी को मैं रखता हूं, वो ट्रस्टी मेरे बिहाफ में सारा काम करेगा या फिर मेरे फैमिली के बिहाफ में काम करेगा, तो वो ट्रस्ट जरूर बना सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अजय ने ट्रांसफर किया 10 लाख रुपए, किसके बेनिफिट के लिए, अपने फैमिली के बेनिफिट के लिए किया। किसको ट्रांसफर किया, प्राइवेट ट्रस्ट को उसने ट्रांसफर किया। उसने अपॉइंट किया खुद को, चाहे तो किसी और को भी ट्रांसफर अपॉइंट कर सकता है। तो इसका मतलब सेटलर भी ट्रस्टी हो सकता है, सेटलर बनाने वाला हो गया, ट्रस्टी जो उस पर काम करने वाला है, तो खुद को सेटलर नियुक्त कर सकता है या फिर सेटलर किसी और को नियुक्त कर सकता है। तो फॉर एग्जाम्पल अजय ने खुद को ही नियुक्त कर लिया सारे चीजों को हैंडल करने के लिए, और उसके ब्रदर को अल्टरनेटिव ट्रस्टी रखा। किसी केस में अगर अजय नहीं रहा तो उसका भाई अगर विजय है तो विजय को उसने रख लिया, अगर अजय को कुछ भी हो गया तो उसका भाई ये आगे हैंडल करने वाला है। ये हो गया प्राइवेट ट्रस्ट। तो प्राइवेट ट्रस्ट के टाइप्स क्या हो गए, सबसे पहले रिवोकेबल ट्रस्ट। इसका मतलब ये ऐसे ट्रस्ट है जिसमें सेटलर can easily alter और टर्मिनेट आफ्टर इट्स फॉर्मेशन। मतलब ये कि ये ट्रस्ट को फॉर्मेशन होने के बाद में खत्म भी किया जा सकता है, या उसके रूल्स रेगुलेशन या फिर उसमें जो क्लॉज है उसमें बेनिफिशियरी को भी चेंज कर सकते हैं। इसमें it does not protect properties because they can be taken away from this kind of trust. ये प्रॉपर्टी को सहेज कर इसलिए नहीं रख सकते क्योंकि ये रिवोकेबल ट्रस्ट है, इसमें कभी भी चेंज आ सकता है। तो जिसके फायदे के लिए दे रहे हो, तो ट्रस्टी या सेटलर को कुछ मूड खराब हुआ या मूड चेंज हुआ तो फिर वो उस प्रॉपर्टी को वहां से हटा भी सकता है, तो हो सकता है डायरेक्ट फायदा ना हो। तो नॉर्मली लोग रिवोकेबल ट्रस्ट नहीं बनाते। इररिवोकेबल या नॉन डिस्क्रिशनरी, इसका मतलब ये कि फिक्स्ड माइंडसेट के साथ बनता है, जो करने बोला जाएगा वही किया जाएगा, क्लॉज में कोई चेंजेस नहीं होंगे, बेनिफिशियरी में कोई चेंजेस नहीं होंगे, जिसको जो जो फायदा होना चाहिए ऐसा ट्रस्ट डीड में लिखा है तो ट्रस्टी को वही काम करना पड़ेगा, ये पक्की बात है और इसको रिवर्स नहीं किया जा सकता। एग्जाम्पल लेते हैं, जो सेटलर है जिसने ट्रस्ट बनाया वो चाहता है कि ट्रस्टी 60% पहले बच्चे को दे दे, 40% दूसरे बच्चे को दे दे। इसी तरीके से अगर कोई फिजिकली चैलेंज बच्चा है तो ये इंश्योर किया जा सकता है कि उसके पूरे इलाज का और सारे चीजों का खर्चा हैंडल और मेंटेन किया जाएगा ट्रस्ट के द्वारा, तो करना ही पड़ेगा। इरिवोकेबल और डिस्क्रिशनरी ट्रस्ट में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि जो सेटलर रहता है, जो बनाता है, वही बेनिफिशियरी तय करता है, ट्रस्टी फिर कोई भी चेंजेस नहीं कर सकता। और इसमें पूरा वेल ड्राफ्टेड रहता है, डिस्क्रिशनरी नहीं होता। इसमें डिस्क्रिशन ट्रस्ट का सिर्फ ये रहता है कि भाई काम किस तरीके से करना है वो है, लेकिन एंड रिजल्ट हमेशा वही होगा, वही ऑब्जेक्ट पे काम करना पड़ेगा जो कि सेटलर ने ट्रस्ट बनाते समय बनाया था। बेनिफिट्स क्या है प्राइवेट ट्रस्ट का? सबसे पहला प्रोटेक्शन ऑफ एसेट, क्योंकि यहाँ पे, और ये भी इररिवोकेबल वाले में, रिवोकेबल वाले में नहीं, प्राइवेट ट्रस्ट में जो कि इररिवोकेबल है उसमें एसेट्स का प्रोटेक्शन होगा। प्राइवेट ट्रस्ट में MWPA मतलब मैरिड वुमेन प्रॉपर्टी एक्ट के तहत भी इंश्योरेंस खरीदा जा सकता है, जो कि प्राइवेट ट्रस्ट के दायरे में आता है, वो अपने बच्चे और अपने स्पाउस मतलब पति या पत्नी के लिए ये काम कर सकता है। और ये किस लिए किया जाएगा? ताकि कोई क्लेम ना लगाया जा सके किसके ऊपर में, पत्नी और बच्चों के ऊपर। तो MWPA act के अनुसार ये इंश्योरेंस जरूर किया जा सकता है ताकि कोई और क्लेम ना कर पाए। अब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एस्टेट में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अगर मान लीजिए प्राइवेट ट्रस्ट है और क्लियरली बताया, जैसे मैंने एग्जांपल में बोला कि 60% पहले बच्चे को और 40% दूसरे बच्चे को दिया जाएगा, तो एक तरीके का विल हो गया जिसको चेंज नहीं किया जा सकता। और ये हेल्प करता है कि कोई कोर्ट के प्रॉब्लम ना हो, कोर्ट में कोई विवाद ना खड़ी हो, क्योंकि बनाते समय ही ये चीज ऑलरेडी क्लियर किया जा चुका रहता है। प्राइवेट ट्रस्ट के लिए आप एक डीड बना सकते हो, प्राइवेट ट्रस्ट डीड, या फिर विल में लिख सकते हो कि अगर मैं नहीं रहा तो फिर एक प्राइवेट ट्रस्ट बनाया जाए जिसमें ये शेयर दिया जाए। तो जो सेटलर है वो अपने विल बनाकर भी जा सकता है, जिसके बेसिस पे ट्रस्टी घोषित करके जो जो उसने बोला उसको एग्जीक्यूट किया जा सके। जो ट्रस्ट डीड या विल है वो क्या स्पेसिफाई करेगा, क्यों ट्रस्ट बनाया गया सबसे पहले, दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है ट्रस्ट का, तीसरा बेनिफिशियरी कौन रहेंगे। ये तीन चीज बहुत इंपॉर्टेंट। अगर विल है और सेटलर ने विल में लिखा हुआ है कि ये प्रॉपर्टी ट्रस्ट में जाना चाहिए, तो वो उनके डेथ के बाद में प्रॉपर्टी चला जाएगा ट्रस्ट के अंदर में। अगर कोई व्यक्ति अपने जिंदा रहते ट्रस्ट बनाता है तो फिर जितनी प्रॉपर्टी उसने डाली है उसमें उससे ज्यादा प्रॉपर्टीज भी अपने लाइफ टाइम में डालते रह सकता है। ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है प्राइवेट ट्रस्ट में, मतलब आप ऐड करते रह सकते। तो तीन चीजें प्राइवेट ट्रस्ट में डिसाइड करना रहेगा, डिस्क्रिशनरी रखना है या नॉन डिस्क्रिशनरी रखना है, या फिर रिवोकेबल या इरिवोकेबल रखना है। एक इंपॉर्टेंट रूल है स्टैम्प ड्यूटी का कि अगर किसी व्यक्ति ने जो ट्रस्ट बना रहे हैं उनके लाइफ टाइम में ही बना रहे हैं तो स्टैम्प ड्यूटी लगेगी एसेट ट्रांसफर पे, लेकिन अगर विल के चलते बाद में ट्रस्ट बन के वहां पे एसेट ट्रांसफर हो रहा है तो फिर स्टैम्प ड्यूटी नहीं लगेगी। ये बहुत मानवतापूर्ण लॉ है स्टैम्प ड्यूटी, ये स्टैम्प एक्ट का। अगर आप प्राइवेट ट्रस्ट बनाते हो तो क्या क्या चीजें करनी पड़ेगी, क्या कंप्लायंसेस करने पड़ेंगे आपको? अकाउंटिंग करनी पड़ेगी, उसकी ऑडिटिंग करवानी पड़ेगी, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसका रिटर्न फाइलिंग करवाना पड़ेगा, एनुअल रिटर्न फाइल कराना पड़ेगा। और फॉरेन कंट्रीब्यूशन अगर आपने FCRA वगैरह कुछ लिया या कोई कंट्रीब्यूशन आया तो उसकी रिपोर्ट आपको देनी पड़ेगी। इसके अलावा TDS अगर आप कंप्लायंस करवाना चाहेंगे प्राइवेट ट्रस्ट का तो फिर क्या क्या चीजें देनी पड़ेगी अपने CA या कंसल्टेंट को। ट्रस्टी का सारा डिटेल, आधार, पैन ये देना पड़ेगा। सर्टिफाइड ट्रू कॉपी देनी पड़ेगी जो Registration है ट्रस्ट का उसका, और उसका बाईलॉज होगा तो वो देना पड़ेगा। इनकम टैक्स का अगर आपने कोई Registration लेकर रखा है 12A 80G, ये सारी चीजें आपको देनी पड़ेगी। 3 साल के ऑडिट रिपोर्ट्स भी आपको देने पड़ेंगे पिछले, और इनकम एक्सपेंडिचर, ताकि उसके बेसिस पे वो ओपनिंग ले सके और आपका बिजनेस भी समझ सके जो भी कंसल्टेंट होगा। Original copy of trust deed देना पड़ेगा as a proof of creation of trust, right. तो प्राइवेट ट्रस्ट से रिलेटेड अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट्स में जरूर डालिएगा, हमारी टीम जब सुविधा होगी तो उस पर देखकर जवाब देने का प्रयास करेगी। आप जानते हैं मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना, तो बने रहेगा मेरे साथ। आपका दिन जबरदस्त और शुभ।